नमस्कार दोस्तों वेलकम टू अन्य व्लॉग और आज हम है मेरी जन भूमी और मेरी कर्म भूमी नमस्ते दोस्तों जो की है वीरो की धर्ती जवानों का देश बागी बलिया उत्तर प्रदेश और बलिया भारत के इतिहास में एक बहुत ही एहम जगा रखता है तो आईए हमा बारे साथ चलिए आज एक सहर के छोटे से ब्रहमण पर मैं उसके लिए क्या लिखूं जिसने मुझे लिखा है पर एक कोशिश तो बनती है गंगा और खागरा की गोद में बैठे बागी बलिया के इतिहास के पन्नों में इश्क से इनकलाब लिखा हुआ है मंगल पांडे, चित्तू पांडे जैसे बलिया के कितने ही वीरों ने भारत मा को अपने खून से सिचा है किस्से तो बहुत है पर एक जो जहन में सबसे पहले आता है वो 1942 का है जब बलिया वासियों ने स्वरगे चित्तू पांडे के अगवाई में पांच दिनों तक बलिया को बिटिश हुकूमत से औप चारिक तोर पे आजादी दिलाई थी ऐसा माना जाता है कि मर्यादा पुरिशोत्तम श्री राम के जीवन को जिन्होंने अपने कलमों से रामायन के रूप में हम तक पहुचाया उन महाश्री वालमिकी ने बलिया को ही अपना घर कहा तो दोस्तों अब हम लोग आ चुके हैं बलिया रेलवे स्टेशन जो की बलिया आने की सबसे महत्यपूर्ण जगह है बलिया रेलवे स्टेशन वह जन्मंच है जो रेल गाड़ी की धूए से चकाचौन्ध होता है लोग यहां आते हैं अभिलाशाओं से भरे और लौटते हैं यादों से भरे शहर की बखू भी हो या गाउं की हर्याली बलिया स्टेशन आपका अग्रणी दुआर है प्राचीन इतिहास और संस्कृति की विरासत बलिया स्टेशन आपका हारदिक स्वागत करता है स्टेशन से कुछ ही दूर आगे बढ़े थे कि हम पहुँच गए शीश महल थेटर पे यहां फिल्म जगत की जाने कितनी कहानिया दशकों से पर्दों पे गुलजार हुई है थेटर के करीब ही है एक और रंगीना बलिया का अशोग जी लस्सी कॉर्णर तो दोस्तों हम लोग अभी आ चुके हैं अशोग जी फेमस लस्सी पर जो बच्पन से ही मेरी बहुत फेवरिट रही है कि देखिए ऐसी है कुछ यह शौक और मम्मी यहां पर बैठी हुई है यह लस्सी आ गई है इनकी स्पेश्यालिटी होती है कि इतना बड़ा मलाई का यह टुकड़ा उपर डाल के देते हैं कि अब भाईया से दो सवाल करते हैं कितने साल पुराने से दुकान है मैं कितने साल हो गए दुकान को अरते सुन्तालिस साल और पहले आपके पिता जी चलाते थे अभी पिता जी रहते हैं और भाईया भी रहते हैं देखे शौक का नाम यह है अगर आप आना चाहते हैं तो अशोक जी स्पेशल लाजवाब लस्सी और सबसे बढ़िया लस्सी आप आके पीज़े मज़ा जाए जय ब्रिगु आश्रम वो तपोवन है जहां महाश्री ब्रिगु रहा करते थे आश्रम की दीवारें बीते हुए वक्त की कहानियां बया करती हैं ऐसा माना जाता है कि जगत निर्माता ब्रह्मा जी के पुत्र ब्रिगु मुनी ब्रह्मा विश्नु और महेश में सर्वस्ट प्रिगु सम्हिता वेदों की ज्यान की वो जड़ी है जिसमें जोतिश्य जुड़े सारे रहस्यों का खजाना भरा पड़ा है। और धूप की खुश्बू आपके तन मन दोनों को प्रफुलित कर देगी। मेलन हो रहा है पर आप आना चाहें तो भरिगु बाबा का मंदर और साथी साथ चित्रगुप जी का मंदर आप यहां भी जरूर आए। दोस्तों अगले स्पॉट पे हमने सोचा कि पैदल ही चलते हैं मौसम अच्छा हुगया है तो अभी जा रहे हैं लोग नेक्स जगह जो कि है बालिशवर जी का मंदर यह भी बहुत ही फेमस और इंपॉर्टन जगह है बलिया में काफी डीप हिस्ट्री है इसके बारे में आ अगले पढ़ाओ तक पैदल ही चलते हैं उम्र का तकाजा भी अजीब होता है पैरों ने आना कानी करी पर मम्मी के जजबे ने उन्हें मना लिया और इस तरह हम पहुंचे अपने अगले पढ़ाओ पर दोस्तों चलते चलते हम लोग बहुत ठग गये थे तो आके यहां के फेमस बलिया के विशाल मिस्टान मंडार में हम लोग कोल रिंग पी रहा है और मम्मी ने बहुत दे गोलगप्प नहीं खायते तो अब यह गोलगप्पा खिला रहे है बना रहे है यहां पर देखिए थैंक्यू भिया गोलगप्पा खाते है फिर आगे की जरनी आपको दि गोलगप्पो का स्वात लेकर हम पहुँचे संकट मोचन हनुमान जी के चर्णों में आशिरवात से परपून थोड़ी ही दूर चलकर हम फिर पहुँच गए बाबा बालेशवर के चर्णों में दोस्तों आप हम लोग पहुँच चुके हैं बालेशवर मंदिर जो कि एक बलिया का बहुत ही प्रसिद्यस्तल ये देखे कुछ ऐसा दिखता है बाबा बालेशवर नात मंदिर को सैकड़ो वर्ष पहले दियारा छेतर में राजा बली ने स्थापित किया था बाबा बालेशवर नात का मंदिर सदियों से शद्धालियों की अटूट आस्था वो विश्वाश का केंद्र रहा है मानिता यह है यहां शद्धा भाव से जो भी शद्धालू आते हैं वो कभी हताश वो निराश नहीं लोटते दर्शन करके अब लोग निकल चुके हैं अंदर हमने शूट नहीं किया बहुत सारी भीड थी तो मम्मी देखी अब जा रही है काफी सुन्दर रेनोवेशन करवाया गया है मन्दिर का भी और आप यहार जरूर आए बहुत ही अच्छा लगता है शाम को आके कुछ बैटे कुछ दिर अच्छा लए रहे है तो बालेशवर जी के दर्शन करके अब हम लोग जा रहे हैं बल्या की बहुत ही फेमस समोसे की शॉप जाकर मैं बचपन से आता हूँ तो आईए आपके उसके कुछ दिरिश्य दिखाते है मंदिर के प्रांगड से निकलते ही हम पहुँच गए नुकड पर गर्मा गर्म समोसे खाने यहाँ से मेरी बचपन की यादे जुणी हैं दादा जी की उन उंगलियों के पकड़ कर मैं यहाँ तब से आता हूँ जब तक मेरे दूद के दान भी नहीं तूटे थे पर आज भी सब कुछ समय में रुकास लगता है वही दुकान वही समोसे के लिए लगी लंबी भीड और सबसे बड़ी बात जबाँ पे लगते ही वही स्वात वाह तब्यत द्रूस्त हो गई मन को हमेशा आज छोड कल की चंता होती है तो हमें भी हुआ हरी चनो का मौसम था तो मम्मी ने थोड़े से जल्दी से कल के नाश्टे के लिए करा लिए फिर हम अपने सफर में आगे बढ़े चौक की ओर ऐसा लगता है मानों चौक वो श्दय है जहां रगोर उपी बलिया की सारी गलिया आ मिलती है बलिया के सोतंतरता अंदोलन में योगदान और अगस्त क्रांतियों की उपलब्धियों वह बलिदानों का स्मरण करा बलिया की देश धली में बसा पार्क शहीद पार्क पर यहीं पर है हमने सोचा अब अपना सफर खतम करते हैं पर बलिया आये और लिट्टी चोखा नहीं खाया तो क्या बलिया आये महकते थुए और मसालेदार बातों ने अमें अपनी तरफ खीश लिया दोस्तों हम लोग आ गया है बलिया की सबसे फेमस स्पेशियालिटी खाने में जो है जो की रहे है लिट्टी चोखा यह देखिये बहिए बहिए के जुड़े हुए इन अने एक लिट्टी चोखे के गुम्टियों में प्यार परोसा जाता है दोस्तों अपने इस लॉग के माध्यम से हमने आपको अपने शहर से रूबरू करवाने के एक छोटी सी कोशिश की है इसमें हमारी माता जी ने हमारा पूर्णता साथ दिया माता जी ने भी एक छोटा सा यूटीब चैनल स्टार्ट किया है आशा है आप उनके चैनल को भी वैसा ही प्यार दिखाएंगे हमें उम्मीद है कि आप अपने अगले आत्रा में बल्या ज़रूर आएगी तो दोस्तों हम लोग घर आपस आचुके हैं आशा है कि आपको बल्या शहर की कुछ जल्गया बसंद आई होगी अगर आप अभी तक बल्या नहीं आएं तो जरूर आए आपका वेलकम है और अगर आप बल्या सही है तो बताए कि कौन सी जगह या कौन सी जगह जो ने मिस कर दी कमेंट सेक्षेट ने ज़रूर बता है मम्मी अभी क्या क्या पैकरा के लिए है एक लिटी चोखा है और एक भूने में चैने जो आग पर भूने जाती है यहां का फिमस चला है और हमाई साथ बने रहे हैं प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब और रिमेंबर दोस्तों कि बलिया जिला घरवा कौनाबाद के दरवा